हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस छोटे से चैनल पे जिसका नाम है एस टी एच पॉइंट। आज, आज की इस पर्टिकुलर mechanics की वीडियो में हम बात करेंगे terminal velocity के ऊपर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जानेंगे, जानेंगे कि, कि terminal velocity होती क्या है। It is the velocity, it is the velocity after that change in velocity with respect to time is constant. It is the velocity after that change in velocity with respect to, with respect to time is constant. मतलब कि क्या यहाँ पे क्या है, change in velocity with respect to time is constant. Means कि यहाँ पे क्या, क्या करना है, यहाँ पे डी बाय, मतलब कि यहाँ पे चेंज इन वेलोसिटी तब D V, D V by D T is equal to some constant. जब, जब इसका जब डिफ्रेंशिएशन होगा कांस्टेंट का तो वो इक्वल टू ज़ीरो आएगा। Hence D two V D two x by D T square is equal to zero. ठीक, अब हमें क्या करना है, अब इसका, अब इसका हमें क्या करना है कि, कि देखिए change in velocity with respect to time is constant का मीन्स कैसे होगा कि अगर एक पार्टिकल अर्थ के ग्रेविटी के, मतलब एक पार्टिकल अर्थ की ग्रेविटी के अंडर, अंदर आ-, आया तो एक पार्टिकल अर्थ की ग्रेविटी के अंदर आया, अब ग्रेविटी क्या करेगी, इस पे फोर्स लगाएगी, इसको और पुल करेगी नीचे। कितने रफ्तार से, ग्रेविटी की वैल्यू होती है nine point eight into ten to the power something होती है। ग्रेविटी उसको इतने रफ्तार से उसके से उसको खींच-, खींचेगी, मतलब कि जब, जब पार्टिकल नीचे गिर रहा है तो उसकी स्पीड बढ़ेगी, नाइन पॉइंट एट हो, हो, हो जाएगी। मान लीजिए कि अगर वी की वे-, अगर ये पार्टिकल वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो ये अर्थ की ग्रेविटी के, तो ये अर्थ की, की ग्रेविटी के कॉन्टैक्ट में आते ही v into nine point eight से v into nine point eight से बढ़ जाएगा। बट जब इस, जब इस पार्टिकल की वेलोसिटी अर्थ के एटमॉस्फेयर में अं-, एटमॉस्फेयर में अंदर आते, आते आते इतनी हो जाएगी, इसके बाद तो वो फिर बढ़ेगी ही नहीं, है ना, क्योंकि अब इसने, इस पार्टिकल ने एक पार्टिकुलर वे-, वेलोसिटी अचीव कर ली है। यहाँ से यहाँ तक तो वेलोसिटी इंक्रीज कर रही थी, बट अब, अब इसके बाद, अब इसके बाद इसकी वेलोसिटी कांस्टेंट हो, हो जाएगी। मीन्स कि इसमें अब वेलोसिटी में इसमें अब चेंज इसमें होगा ही नहीं। और फिर एंड then इसी वेलोसिटी से ये particle all the way move करता जाएगा ना। अब हम इसमें लेट करते हैं कि at any time t, at any time t let D two x by d t square is equal to zero. कब? तब इसकी वेलोसिटी, तब इसकी let at d two x by d t square, जब इसकी वेलोसिटी मतलब कि चेंज इन वेलोसिटी ज़ीरो हो रही है, जब इसकी जब इसकी change in velocity with respect to time zero हो रहा है, तब इस पार्टिकल की वेलोसिटी को मतलब कि एट दिस पर्टिकुलर एज, मतलब इस टाइम के बाद में, तो इसकी हम वेलोसिटी को हम कैपिटल वी मान लेते हैं, ठीक। और हमने पिछली वीडियो में एक फॉर्मूला डिराइव किया था जो कि कुछ इस तरह से था, d two x by d t square is equal to g minus k v form में था, जहाँ पे के वी यहाँ पे वी यहाँ पे वेलोसिटी थी यहाँ पे। अब हम अब हम इन वैल्यू को अब हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे, जो कि मेरे पास क्या आएगा, zero is equal to g minus k. अब देखिए यहाँ पे मेरे पास यहाँ पे वेलोसिटी थी, यहाँ पे मेरे पास वेलोसिटी थी, अब हमें ये वाली वेलोसिटी यहाँ पे यहाँ पे हमें पुट करना है, तो यहाँ पे आ, तो यहाँ पे आ जाएगा कैपिटल वी। अब अब यहाँ से हम वैल्यू निकालेंगे कैपिटल वी की, जो कि जो कि क्या होगी, जी अपॉन के, वी की वैल्यू होगी g upon k. Hence this is called terminal velocity, जो कि देखिए एक तरह से कांस्टेंट ही है। क्यों? क्योंकि जी भी कांस्टेंट ही होता है, अर्थ की कुछ ग्रेविटी की कुछ फिक्स वैल्यू होती है, और के भी यहाँ पे कांस्टेंट ही था। हेंस कि ये कोई एक पार्टिकल वेलोसिटी पे आके कांस्टेंट हो जाएगी ये। This is called the terminal velocity. अब हमने पिछले वीडियो में हमने एक और हमने फार्मूला हमने डिराइव करा था जो कि कुछ इस तरह से था, v is equal to g upon k one minus e to the power minus k t, ठीक। अब देखिए अब हमें चाहिए कि वेलोसिटी, ये क्या है, ये terminal velocity है, और ये क्या है, इस पार्टिकल की वेलोसिटी पूरे जर्नी में, इस पूरी जर्नी में इस पार्टिकल की वेलोसिटी क्या होगी। तो इसका क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए जी बाई के यहाँ पे है, तो जी बाई के के प्लेस पे हम we put कर देंगे, तो v into one minus e to the power minus k t, ये आ गई मेरे पास वेलोसिटी आ, आ गई पूरे जर्नी की। ना अब देखिए अब हम प्रीवियस वीडियो में हमने वी एंड टी के बीच में हमने रिलेशन हमने निकाला था, तो हम आज की वीडियो में हम एक्स एंड टी के बीच में हम रिलेशन निकालेंगे। ना अब देखिए मेरे पास क्या था कि हमने पिछले वीडियो में हमने क्या हमने फॉर्मूला डिराइव करा था, आ, वो फॉर्मूला कुछ इस तरह से था, d two x by d t square is equal to g minus k v k small v, ये था मेरे पास फॉर्मूला। अब देखिए इस फॉर्मूला देखिए हम कैसे हम लिख सकते हैं, क्या होगा यहाँ पे, d by d t of d x D by d t of d x by d t equal to g minus k v ठीक। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, नो इस फॉर्मूले से तो d x by d t, तो मेरे पास यहाँ पे डी बाई डी टी यहाँ मेरे पास फिर, फिर यहाँ पे बच जाएगा, फिर, फिर इसका फिर हम क्या करेंगे, हम्म, नो ये वाला फार्मूला ना यूज़ करके हम इस फार्मूले को हम यूज़ करेंगे, v is equal to g by k one minus e to the power minus k t, ये फार्मूला था, ठीक। अब देखिए इसको, अब हमें क्या चाहिए, हमें एक्स एंड टी के बीच में हमें चाहिए हमें रिलेशन, तो v को हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं d x by d t is equal to g by k मेरे पास क्या था, चलिए उस, उसकी वैल्यू बाद में पुट करेंगे, पहले अभी ऐसे पुट करते हैं कि यहाँ क्या था, जी बाई के यहाँ हो जाएगा minus g by k into e to the power minus k t, ये मेरे पास यहाँ पे हो जाएगा। अब हम देखिए इसको d x is equal to g by k minus g by k e to the power minus k t into d t, ये इससे लिखेंगे एंड then इसको हम एंड then इसको हम इंटीग्रेट करेंगे ना। अब, अब हम इसको हम इंटीग्रेट करेंगे तो मेरे पास क्या आएगा, g by k minus integration of g by k e to the power minus k t into d t whole into d t, ये मेरे पास आएगा। अब देखिए यहाँ पे ये डी एक्स यहाँ पे एक्स बन जाएगा इक्वल टू, अब यहाँ पे मेरे पास क्या है, जी बाई के, जी बाई के क्या है मेरे पास, ये मेरे पास कांस्टेंट था, जी भी कांस्टेंट, कांस्टेंट है यहाँ पे, के भी यहाँ पे मेरे पास यहाँ पे कांस्टेंट है, तो यहाँ पे जी बाई के यहाँ पे क्या जाएगा, यहाँ पे टी के रिस्पेक्ट में यहाँ पे हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, हेंस यहाँ पे टी आ जाएगा, यहाँ पे मतलब डी टी के रिस्पेक्ट में यहाँ पे हम इंटीग्रेट कर रहे हैं तो यहाँ पे टी आ जाएगा यहाँ पे माइनस, अब देखिए यहाँ पे जी बाई के कांस्टेंट है तो जी बाई के बाहर आ जाएगा, then e to the power minus k t का इंटीग्रेशन क्या होगा, इसका इंटीग्रेशन होगा e to the power minus k t upon minus k, constant अपने साइन के साथ नीचे आएगा यहाँ पे, ये मेरे पास आ जाएगी value x is equal to g by k into t minus g by k square, यहाँ पे प्लस हो जाएगा यहाँ पे, then e to the power minus k t, ये मेरे पास आ गई है वैल्यू एक्स की, x and, x and time के रिस्पेक्ट में, बट ये मैंने यहाँ पे गलत लिखा है, यहाँ पे प्लस सी भी यहाँ पे आएगा, ठीक। अब हमें इस प्लस सी को अब हमें रिमूव करना है, अब हमें ये प्लस सी को अब हमें रिमूव करना है, तो अब हम यहाँ पे कुछ कंडीशंस पुट करेंगे जिसको हम इनिशियल कंडीशंस बोलते हैं। तो यहाँ पे अब यहाँ पे हम क्या पुट करेंगे कि t at t is equal to zero, at t is equal to zero X is equal to zero, then यहाँ पे x equal to zero put करेंगे, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, zero plus g by k square e to the power minus k t, यहाँ क्या हो जाएगा वन हो जाएगा plus c, then c is equal to मेरे पास ये आ जाएगा यहाँ पे जी बाई के स्क्वायर का माइनस, ये मेरे पास हो जाएगा सी की वैल्यू। अब देखिए यहाँ पे, अब, अब इस सी की वैल्यू को हम यहाँ पे हम यहाँ पे अब हम पुट करेंगे तो मेरे पास क्या वैल्यू आएगी, मेरे पास x is equal to g by k t plus g by k square, g by k square e c की वैल्यू को यहाँ पे, यहाँ पे अब हम पुट करेंगे यहाँ पे, तो ये मेरे पास इक्वेशन आएगी। Then यहाँ पे आएगा plus of minus g by k square, ये मेरे पास आ जाएगी value. Then x is equal to g by k, यहाँ से कॉमन, जी बाई के यहाँ से कॉमन ले, ले लेते हैं यहाँ से हम, तो जी बाई के क्या जाएगा यहाँ पे टी प्लस, अ, यहाँ पे जाएगा one by k e to the power minus k t minus of one upon k, ये मेरे पास बचेगा। Then अब देखिए मेरे पास यहाँ क्या था, v is equal to g by k, हमने पहले हमने अभी डिराइव करा था, तो जी बाई के पे थोड़ी ब्राइटनेस बढ़ा देते हैं, जी बाई के पे देखिए अब यहाँ पे, अ, वन बाई के की वैल्यू यहाँ, यहाँ से नि-, निकालेंगे, तो वन बाई के क्या आएगा मेरे, मेरे पास कैपिटल वी अपॉन जी, क्या यही आएगा, यही सेम यही आएगा। अब यहाँ पे x is equal to g by k, अब वन अपॉन के वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो t plus v by g e to the power minus k t minus v by g, x is equal to, अब यहाँ पे जी बाई के मेरे पास यहाँ क्या था कैप, अब देखिए अब मेरे पास क्या बचेगा यहाँ पे x is equal to v into t plus v by g और minus k t minus v by g, ये मेरे पास आएगी value x, x and t के बीच में रिलेशन ये मेरे पास फाइंड हो गया। अब, अब हम, अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, मतलब कि अब हम नेक्स्ट वीडियो में अब हम डिराइव करेंगे रिलेशन एक्स एंड वी के बीच में। अभी तक हमने एक्स एंड टी के बीच में हमने रिलेशन फाइंड कर लिया इस वीडियो में, एंड वी एंड टी के बीच में हमने रिलेशन फाइंड किया था पिछले वीडियो में, एंड अब नेक्स्ट वीडियो में अब हम रिलेशन फाइंड करेंगे एक्स एंड वी के बीच में। तो मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कीप लर्निंग और क्या ही बोले, पढ़ते रहिए, मौज करिए।